Hello and welcome to Competology IAS Academy. आज हम लोग इस वीडियो में मॉडर्न इंडिया से संबंधित कुछ क्वेश्चन का डिस्कस करने वाले हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके प्रीलिम्स के एग्जाम के लिए। जैसे पहला है कि अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ इक्यासी के प्रथम भारतीय फैक्ट्री अधिनियम, अठारह सौ इक्यासी के प्रथम भारतीय फैक्ट्री अधिनियम से मुख्यतः किस समस्या का समाधान किया गया? पहला कह रहा है कि महिलाओं मजदूरों के हितों की सुरक्षा, मजदूरों के कार्यकाल का विनिमय। तीसरा कह रहा है सी में बाल श्रम, डी में कह रहा है कि औद्योगिक कामगारों की दुर्घटना या मृत्यु के लिए मुआवजा। तो इसमें जो होगा हमारा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी के प्रथम भारतीय फैक्ट्री अधिनियम जो लॉर्ड रिपन के द्वारा लाया गया था, लॉर्ड रिपन गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड रिपन के द्वारा लाया गया था और <coughs> यह बाल श्रम के लिए लाया गया था, बाल श्रम के लिए लाया गया था। और इसमें सात वर्ष से कम उम्र के बालकों के लिए कारखानों में काम करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, तो इससे संबंधित है। नेक्स्ट हमारा दूसरा क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तीस के <coughs> दशक में भारतीय श्रम विधेयक को पारित करने के पीछे मुख्य प्रेरक शक्ति क्या थी? आर्थिक मंदी, औद्योगिक शक्ति, वाशिंगटन में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन के सुझाव का मसौदा, और ये कह रहा है कि जी एच हिटले, डी में है कि जी एच हिटले की अध्यक्षता में royal commission all India labour द्वारा प्रस्तावित सुझाव। तो इसमें हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा, D option right option. Next question है थ्री क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि <coughs> निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि श्रमिक वर्ग की प्रथम संगठित हड़ताल ब्रिटिश स्वामित्व वाली रेलों में हुई, और दूसरा कह रहा है कि बंगाल विभाजन के दिन श्रमिकों ने अपने हड़ताल से दूर रखा। दूसरा क्या होगा? गलत होगा। और पहला क्या होगा? सही होगा। पहला सही है तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? हमारा ए ऑप्शन होगा, और ए ऑप्शन राइट ऑप्शन है, यानी कि ए ऑप्शन केवल एक सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा क्वेश्चन, बंगाल के तेभागा <coughs> बंगाल के तेभागा किसान आंदोलन, बंगाल के तेभागा किसान आंदोलन की क्या मांग थी? पहला कह रहा है कि जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना। <coughs> दूसरा है बी में कि भूमि का वास्तविक खेतिहर होने के नाते भूस्वामियों भूस्वामित्व कृषकों को प्रदान करना। और सी ऑप्शन में कह रहा है कि जमींदारी प्रथा का उन्मूलन तथा कृषि दासता का अंत। और डी ऑप्शन कह रहा है कि कृषकों के समस्त ऋणों को रद्द करना। तो तेभागा किसान आंदोलन का मतलब यहाँ पर होगा पहला ऑप्शन हमारा ए ऑप्शन होगा, ए ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा। क्यों? क्योंकि तेभागा का मतलब होता है कि तीन भाग, और यहाँ पर एक तिहाई यहाँ पर कह रहा है कि नहीं कि तीन तिहाई में तीन में से क्या है यहाँ पर एक तिहाई यानी कि एक तिहाई, और ये हमारा तेभागा संबंध इसी से संबंधित है। जमींदारों की रिश्तेदारी को फसल के आगे फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना, तो यह जाएगा कौन सा, यानी कि ए ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि सुमिलित करने के लिए, पांचवा क्वेश्चन हमारा जो है सुमिलित करने के लिए, और इसमें कहा जा रहा है कि किसान सभा और एक्का आंदोलन उत्तर प्रदेश से संबंधित है, मोपला विद्रोह केरल राज्य से कह रहा है, बारदोली सत्याग्रह गुजरात से कह रहा है, और डी ऑप्शन में कह रहा है, डी ऑप्शन में पावना किसान, पावना कृषक संघ यानी कि महाराष्ट्र में। तो इसमें देखा जाए तो किसान सभा और एक्का आंदोलन उत्तर प्रदेश में यह चला था, ठीक है, यहाँ पर राइट है। मोपला विद्रोह का संबंध किससे है? केरल राज्य से है। काफी यहाँ पर मतलब कि जो विद्रोह है यहाँ पर देखा जाए तो सांप्रदायिक दंगा के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। और फिर बारदोली सत्याग्रह जो है यह गुजरात में है, ये भी सही है। और इस तरह से पावना कृषक संघ जो है यह महाराष्ट्र नहीं होगा, यह बंगाल में होगा, और इसको बंगाल में किया गया था। तो ये हमारा डी ऑप्शन क्या होगा, यानी कि सही सम्मिलित नहीं है हमको खोजना था, तो डी ऑप्शन क्या होगा, यानी कि राइट हो जाएगा। डी ऑप्शन पावना कृषक संघ बंगाल में शुरू होगा, इति हमारा क्या हो जाएगा, D option right option. Next कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा से युग में सही सम्मिलित है? श्रमिक संघ एक तरफ है और दूसरा है नेता। और इसमें पहला कह रहा है कि भारतीय श्रमिक परिषद, भारतीय श्रमिक परिसंघ एम एन राय, अखिल भारतीय trade union federation M N Joshi, और तीसरा कह रहा है कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस, और ये है लाला लाजपत राय। तो देखा जाए तो इसमें सारे यानी कि तीन कथन जो है और तीनों क्या है एक दूसरे से सम्मिलित है, तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा ये सभी यानी कि डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट होगा। थर्ड का D option right option. Next question हमारा है सेवन। सेवन क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि नील विद्रोह की पहली यानी कि कथन पर विचार करना है, नील विद्रोह की पहली घटना बंगाल की नदिया में स्थित गोविंदपुर गांव, कहां पर हुआ था? गोविंदपुर गांव में सितंबर अठारह सौ उनसठ में हुआ था। तो पहला क्या होगा, राइट होगा। नील विद्रोह की पहली घटना जो है यह हमारे नदिया जिले यानी कि बंगाल के नदिया जिले में गोविंदपुर गांव में हुआ था, जो कि यह हमारा क्या होगा, राइट होगा। और अठारह सौ उनसठ में नील की पहली घटना हमारे जो है देश में अठारह सौ उनसठ में हुआ था। लेकिन दूसरी घटना जो है हमारा नील का संबंधित किससे होगा, यानी कि चंपारण विद्रोह जो होता है, सत्याग्रह, गांधी जी का सत्याग्रह, पहला सत्याग्रह, वहां पर भी नील की खेतिहर के मजदूरों के संबंध से ही था। तो इस तरह से देखा जाए तो दूसरा कहलाएगा, लेकिन ये जो हो जाएगा हमारा पहला विद्रोह होगा नील विद्रोह की खेती के लिए, तो हमारा सितंबर अठारह सौ उनसठ ये क्या होगा, राइट होगा। नेक्स्ट है कि बंगाल के बुद्धिजीवी, बंगाल के बुद्धिजीवी वर्ग ने समाचार पत्रों में लेखों द्वारा तथा जनसभाओं के माध्यम से विद्रोह के प्रति अपना समर्थन दिया। ठीक है, तो क्या होगा, ये भी क्या होगा, राइट होगा। यानी कि जितने भी बुद्धिजीवी वर्ग थे बंगाल के, समाचार माध्यम से ये क्या करते हैं, अपने लेखों के माध्यम से इस विद्रोह के लिए, ठीक है, यहाँ पर ये क्या करते हैं कि सूचना को आगे फैलाते हैं। और इस तरह से देखा जाए तो दोनों सही है, और दोनों सही है तो हमारा ऑप्शन क्या होगा इसमें, यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा, एक और दो दोनों सत्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आठवां क्वेश्चन है। आठवां क्वेश्चन में है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन दक्कन विद्रोह से संबंधित नहीं है? दक्कन विद्रोह से संबंधित नहीं है। तो इसमें है कि पहला यानी कि अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में सरकार ने भू राजस्व की दरों में 50% की वृद्धि कर दी, जिससे कृषक समस्याएं चरम पर पहुंच गई। तो ये तो संबंधित उससे है। और इस तरह से देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन जो होगा यानी कि दक्कन विद्रोह से संबंधित है, सॉरी यहाँ पर क्या होगा, है होगा, ये नहीं नहीं होगा, नहीं तो हमारा सारे ऑप्शन क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। यानी कि कौन सा यहाँ पर दक्कन विद्रोह से संबंधित है, हमारे क्वेश्चन का यहाँ पर जो नहीं लिखा हुआ है ये क्या होगा, नहीं होना, नहीं होगा, यहाँ पर सिर्फ है रहेगा, नहीं को हटा दिया गया, डिलीट कर दिया गया। अब जैसे कह रहा है कि अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में सरकार ने भू राजस्व की दरों में 50% की वृद्धि कर दी और जिससे कृषक समस्याएं चरम स्थिति पर पहुंच जाती है। तो क्या होगा, पहला राइट होगा। कर्ज देने के बदले साहूकार कृषकों की, दूसरा में कह रहा है कि कर्ज देने के बदले साहूकार कृषकों की संपत्ति को अपने कब्जे में रखकर उन्हें अपने चंगुल में फंसा लेते थे। तो ये भी क्या होगा, राइट होगा। तीसरा कह रहा है कि दक्कन विद्रोह से सारी चीज फैक्ट जो है हमारा क्या है, दक्कन विद्रोह से संबंधित है। और दक्कन विद्रोह में तीसरा यहाँ पर कथन आ रहा है कि विद्रोह का प्रारंभ शिरूर तालुका, शिरूर तालुका कहाँ है, महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में है कि करडाह गांव में, करडाह गांव से हुआ था। ये भी क्या है, यानी कि दक्कन विद्रोह जो करडाह गांव से हुआ था, ये भी क्या होगा, राइट होगा। चौथा कह रहा है कि दक्कन कृषक राहत अधिनियम, दक्कन कृषक राहत अधिनियम पारित हुआ जिसके द्वारा कृषकों को महाजनों के विरुद्ध संरक्षण प्राप्त हुआ। और इस तरह से देखा जाए तो इस दक्कन विद्रोह का परिणाम यही होता है कि दक्कन कृषक राहत अधिनियम पारित किया जाता है और यह महाजनों के चंगुल से यानी कि उनके संरक्षण से, यानी क्या कहते हैं, महाजनों के चंगुल के सर, चंगुल से यहाँ पर बचने के लिए संरक्षण प्राप्त हो जाता है किसानों का। और यह हमारा चारों कथन जो है राइट है। और चारों कथन जब राइट है तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी कि ये सभी सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि नाइन क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है। पहला कह रहा है कि वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में जब जवाहरलाल नेहरू एटक के अध्यक्ष थे तो इनको दो भागों में विभाजन हो गया। तो इसका क्या हो गया, दो भागों में, कितने भागों में, दो भागों में इसका विभाजन हो गया। तो दो भागों में बिल्कुल विभाजन हो गया। पहला फैक्ट क्या है, यह राइट है। पहला फैक्ट हमारा क्या है, राइट है। दूसरा कह रहा है कि I T U F एटफ की स्थापना बीवी गिरी की अध्यक्षता में की गई थी। All India Union Federation, All India Indian Trade Union Union Federation जिसको हम लोग कहते हैं, और इसकी स्थापना बीवी गिरी के द्वारा की गई थी। तो ये क्या होगा, ये भी राइट होगा। पहला और दूसरा दोनों राइट है, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, सी ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है दसवां क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन में है <coughs> अहोम आंदोलन के संदर्भ में, किस आंदोलन के संदर्भ में, अहोम आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह गैर कृषि उद्देश्य से संबंधित था। अहोम आंदोलन जो है यह गैर कृषि उद्देश्य से संबंधित था, तो क्या होगा? दसवां का पहला कथन जो है अहोम आंदोलन के बारे में, तो क्या होगा? तो यानी कि पहला क्या होगा? राइट होगा। दूसरा कह रहा है कि इसका नेतृत्व गोमधर कुंवर ने किया था। इसका नेतृत्व गोमधर कुंवर ने किया था। किसका नेतृत्व किया था? अहोम, अहोम आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो गोमधर कुंवर ने किया था। ये भी क्या होगा? राइट होगा, यानी कि दोनों फैक्ट हमारा राइट है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? एक और दो दोनों सत्य है, यानी कि C option right option. Next question हमारा कह रहा है कि ग्यारह क्वेश्चन, ग्यारह क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा या सी आंदोलन किसानों से संबंधित है? तो पहला कह रहा है कि खासी विद्रोह। खासी विद्रोह क्या है? किसानों से संबंध है। दूसरा कह रहा है कि मुंडा विद्रोह। तीसरा कह रहा है कि ताना भगत आंदोलन। चौथा कह रहा है कि फकीर विद्रोह। तो ये जितने भी विद्रोह यहाँ पर हुए हैं और ये जनजातीय विद्रोह है, किसानों से संबंधित कोई भी विद्रोह नहीं है। तो इस तरह से देखा जाए तो चारों जो होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन, यानी कि इसमें अगर सही ऑप्शन को चुने जो हमारे किसान आंदोलन से संबंधित होना चाहिए, और ये चारों क्या है, किसान आंदोलन से संबंधित नहीं है, इसलिए हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, हमारा ऑप्शन क्या होगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इलेवन क्वेश्चन है। इलेवन क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी? अठारह सौ स्वतंत्रता संग्राम में देखा जाए तो यह हमारा जो अठारह सौ स्वतंत्रता, अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम था, तो ये क्या हो जाता है? असफल हो जाता है। तो इसमें एक ये भी कारण आता है असफलता में कि यहाँ के देसी रियासतों कहिए या कुछ स्टेट ऐसे थे, राज्य ऐसे थे जिन लोग, जिन लोगों ने कुल पर खुलकर मतलब अंग्रेजों का समर्थन किया था और अंग्रेजों को सहायता भी दिया था। तो उसमें से हमको पता करना है कि कौन। तो इसमें से पहला कह रहा है ये ऑप्शन की ग्वालियर के सिंधिया, ग्वालियर के सिंधिया, नागपुर के भोसले, इंदौर के होलकर और डी कह रहा है कि रामगढ़ के लोधी, लोधी वंश। तो इसमें देखा जाए तो हमारा पहला जो होगा यानी कि ग्वालियर के सिंधिया, इन्हीं का संबंध जो था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों को इस समर्थन दिए थे। और इस तरह से देखा जाए तो जब झांसी की रानी यानी कि झांसी प्रदेश से जब यहाँ कुछ करती है, ग्वालियर की तरफ कुछ करती है, तो ग्वालियर के यही सिंधिया की सेना जो है वो क्या करती है, यानी कि सिंधिया की सेना, और सिंधिया क्या थे, अंग्रेजों का पक्ष ले रहे थे, तो इनकी सेना जो है वो इनके विरोध में थी। और उस तरह से फिर ग्वालियर में जैसे ही कुछ करती हैं यानी कि झांसी की रानी रानी लक्ष्मीबाई, तो वहां पर यहाँ की सेना जो है उनके साथ जुड़ जाती है और उनके साथ फिर विद्रोह कर देती है। तो इस तरह से देखा जाए तो यहाँ के ग्वालियर जो है हमारा ये जो है यानी कि यहाँ के सिंधिया जो है ये क्या है, यानी कि इस विद्रोह में अंग्रेजों का समर्थन किए थे, तो ये हमारा यहाँ पर हो जाएगा यानी कि ए ऑप्शन राइट ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तेरह है। तेरह में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह ईस्वी की क्रांति का नेता था? निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह ईस्वी के क्रांति का नेता था और जगह कहाँ है? असम का, असम प्रदेश का वहां पर कौन नेतृत्व कर रहा था क्रांति का? तो इस तरह से देखा जाए तो यहाँ पर एक पहला ऑप्शन कह रहा है कि दीवान मनीराम दत्त, दीवान मनीराम दत्त। दूसरा है कि कंपेश्वर दत्त, कंपेश्वर सिंह, सॉरी कंपेश्वर सिंह, और सी है पुरंदर सिंह और डी है पियाली बरुआ। तो इसमें देखा जाए तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में असम में, खास करके कहा असम में दीवान मनीराम दत्त ने विद्रोह किया था, ठीक है, लेकिन वो नेता किसी और को चुने थे, यानी कि देखा जाए इसमें तो कंपेश्वर सिंह के पोता, यानी कि इसमें कंपेश्वर सिंह के एक पोता जो थे, एक पोता थे, उन्हीं को मतलब कि क्या करते हैं, राजा बनाते हैं असम का, यहाँ का शासक, शासक बनाते हैं और उनके, उनको संरक्षण देते हुए यानी कि मनीराम दत्त ने क्या किया था, वहां पर विद्रोह किया था। तो विद्रोहकर्ता जो था वो मनीराम दत्त था, लेकिन राजा किसको घोषित किया था, कंपेश्वर सिंह के पोते को घोषित किया था। तो यहाँ पर ये आ जाता है, यानी कि विद्रोह के कर्ता कौन थे, तो दीवान मनीराम दत्त थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम से, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी, पहली घटना थी क्या थी? तो इसमें यानी कि इस चार ऑप्शन में हमारा पहली घटना देखा जाए तो सबसे पहले कानपुर में विद्रोह और नाना साहब का नेतृत्व संभाला। बेगम हजरत महल, दूसरा में कह रहा है कि बेगम हजरत महल द्वारा अवध कर नेतृत्व, और सी ऑप्शन में कह रहा है कि सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना, और डी ऑप्शन कह रहा है कि झांसी की रानी का विद्रोह। तो इसमें सबसे जो है हमारा ऑप्शन यानी कि सबसे पहली घटना जो हो जाएगी वह सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना। मेरठ के पैदल सैनिकों ने कदम सिंह के नेतृत्व में सबसे पहली बार देखा जाता है कि यह 10 मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह की शुरुआत करते हैं और वहां से विद्रोह करने के बाद वहां से ही पैदल ही कुछ करते हैं कहाँ, दिल्ली के लिए, और दिल्ली पर जाकर वहां बहादुर शाह द्वितीय जो होते हैं, जो मुगल अंतिम बादशाह मुगल, मुगल के, तो उनको क्या करते हैं, इस विद्रोह के नेतृत्वकर्ता के रूप में उनको बागडोर संभालने के लिए कहते हैं और वह 11 मई को पहुंचते हैं। और इस तरह से देखा जाए तो पहला घटना जो हमारा हो जाएगा सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना, यानी कि क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पंद्रह है। पंद्रह क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। यहाँ चार कथन दिए गए हैं और इस कथनों पर क्या करना है, हमको विचार करना है। तो हमारा ऑप्शन जो है इसमें इस पर आधारित दिया गया है, जो कि हमारा पहला कथन है, महारानी लक्ष्मी बाई की जन्मस्थली वाराणसी है। महारानी लक्ष्मी की जन्मस्थली कहाँ है, वाराणसी है। क्या होगा, राइट होगा। पहला कथन हमारा क्या है, राइट है। दूसरा कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को मिर्जा गालिब ने स्वयं देखा था, तो ये भी क्या होगा, राइट होगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को मिर्जा गालिब, जो एक बहुत ही अच्छे मशहूर गजल लिखने वाले, तो मिर्जा गालिब जो है इसको क्या कहते हैं, यानी कि इसको देखा था, अपने आंखों से स्वयं देखा था। तीसरा कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का शिक्षित वर्ग ने समर्थन किया। शिक्षित वर्ग ने क्या किया था, समर्थन किया था। तो शिक्षित वर्ग ने समर्थन नहीं किया था। अगर शिक्षित वर्ग समर्थन करता तो हमारे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की दुर्दशा नहीं होती, असफल नहीं होता, कुछ और ही इसकी कहानी होती जो अंग्रेजों को संभालने में बहुत मुश्किल होता। तो इस तरह से देखा जाए तो तीसरा क्या होगा, गलत होगा। चौथा कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री विस्कॉट पामर्स्टन था, विस्कॉट पामर्स्टन था, तो क्या होगा, ये भी राइट होगा। इस तरह से चौथा भी राइट है, पहला दूसरा और चौथा राइट है, तो पहला दूसरा चौथा का ऑप्शन क्या हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा, यानी कि पंद्रह का बी ऑप्शन राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है सोलह। सोलह में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से किन ब्रिटिश अधिकारियों ने किन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया था। ब्रिटिश अधिकारी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में काफी मतलब कि कामयाब होते हैं, जिसमें कुछ ब्रिटिश अधिकारियों की जान भी चली जाती है। तो इसमें कहा जा रहा है कि कहाँ, यानी कि लखनऊ में, लखनऊ में अपना जीवन खोया था। कौन सा ब्रिटिश अधिकारी जो है अपना जीवन जो है वह लखनऊ में खोला था? तो पहला कह रहा है कि जनरल जॉन निकलसन, दूसरा कह रहा है कि जनरल नील, तीसरा कह रहा है कि मेजर जनरल हेवलक, और चौथा कह रहा है कि सर हेनरी लॉरेंस। तो देखा जाए तो इन सब ने अपनी जान को गंवाया था, यानी कि जान को खोया था, लेकिन कुछ जो है सब दिल्ली में नहीं है, यानी कि इसमें एक इसको छोड़कर, पहला को छोड़कर और दूसरा, तीसरा और चौथा, ये सब जो जितने भी यहाँ पर ब्रिटिश अधिकारी हैं, इन सब ने क्या किया था, यानी कि लखनऊ में अपनी जान को गंवाया था। लखनऊ में विद्रोह को दबाते समय अपनी जान को गंवा दिया था। लेकिन ये जनरल जॉन निकलसन जो है ये कहाँ पर अपनी जान को गंवाया था, तो ये दिल्ली में, दिल्ली में अपनी जान को गंवा दिया था। तो इस तरह से यहाँ पर यानी कि पहला हो जाएगा अलग दिल्ली में है, लेकिन लखनऊ की चर्चा यहाँ पर किया जा रहा है, तो तीसरा हो जाने के एक दो एक, एक तो नहीं होगा, दो तीन चार हमारा कथन क्या होगा, राइट होगा, और दो तीन चार से हमारा जो संबंध यहाँ पर आएगा, यानी कि हमारा सी ऑप्शन क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा, यानी कि दो तीन चार राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है सत्रह। सत्रह में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है। पहला है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को ब्रिटिश भारत के औपनिवेशिक इतिहास का संक्रांति काल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संक्रांति काल कहा जाता है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का ब्रिटिश इतिहास में क्या कहा जाता है, यानी कि संक्रांति काल कहा जाता है, औपनिवेशिक इतिहास का संक्रांति काल कहा जाता है। तो यानी कि ये क्या होगा, यानी कि पहला राइट है, बिल्कुल संक्रांति काल कहा जाता है।
दूसरा है कि यह विद्रोह 19वीं शताब्दी में सैनिकों, किसानों और आदिवासियों द्वारा किए गए पिछले विद्रोहों जैसे ही था, जिनमें छिटपुट घटनाएं होती रही है। अठारह सौ सत्तावन के पहले देखा जाए तो बहुत सारे विद्रोह, छिटपुट घटनाएं हुई है विद्रोह से संबंधित सैनिकों के, लेकिन इतने बड़े लेवल पर नहीं हुआ था। तो उन सभी छोटे मोटे जो विद्रोह हैं उसको अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से मतलब कि कंपेरिजन करना ये उचित नहीं होगा। तो हमारा दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, यह गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि यह विद्रोह उन्नीसवीं शताब्दी में सैनिकों, किसानों और आदिवासियों द्वारा किए गए पिछले विद्रोह जैसे कि जैसे ही था, जिनमें छिटपुट घटनाएं नहीं हुई थी। ये तो बड़े पैमाने पर हुआ था, यानी कि कई इसमें स्टेट भी इन्वॉल्व थे। इस तरह देखा जाए तो लोकल मतलब कि एक विद्रोह नहीं कहा जा सकता, स्थानीय विद्रोह नहीं कहा जा सकता है, यानी कि इसको राष्ट्रीय, बहुत सारे विद्वान यहाँ पर जो है इस विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह भी कहते हैं, इसलिए ये दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तीसरा कह रहा है कि इस विद्रोह में दक्षिण भारत <coughs> दक्षिण भारत, पंजाब और बंगाल अछूते रहे। तो बिल्कुल यह जो हमारा कथन है सही है, क्योंकि इस समय दक्षिण भारत, पंजाब और बंगाल अछूते रहे हैं। तो पहला और तीसरा सही कथन को चुनना था, पहला और तीसरा क्या है, राइट है, और हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है अट्ठारह क्वेश्चन। अठारह क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में कौन सा से कथन असत्य है। असत्य कथन को पता करना है। अठारह क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि असत्य कथन को पता करना है। सबसे पहला यहाँ पर कहा जा रहा है <coughs> अठारह सौ चौवन ईस्वी में डाकघर अधिनियम पारित किया गया। क्या किया गया? डाकघर अधिनियम पारित किया गया, जिसके अनुसार सैनिकों को निःशुल्क डाक सुविधा प्रदान की गई। सैनिकों को निःशुल्क डाक सुविधा प्रदान की गई। तो यहाँ पर जो है डाकघर अधिनियम लाया गया था, जिसमें सैनिकों को निःशुल्क डाक सुविधा प्रदान की गई थी, लेकिन यहाँ डेट जो है यह गलत है, यानी कि ये जो डेट होगा ये कब होगा, सत्रह सौ चौहत्तर, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में ये कार्य किया गया था। तो यहाँ अठारह सौ चौवन दिया हुआ है, तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। पहला हमारा कथन क्या है, गलत है, और असत्य कथन को पर्दा करना था, तो पहला क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कि कैनिंग की सरकार ने अठारह सौ छप्पन ईस्वी में सेना भर्ती अधिनियम पारित किया। इस अधिनियम के अनुसार सभी सैनिकों को यह स्वीकार करना पड़ता था जहां कहीं आवश्यकता होगी वे वहां कार्य करेंगे, अर्थात वे समुद्र पार जाने से मना नहीं कर सकते थे। यह कैनिंग के द्वारा अठारह सौ छप्पन में लाया गया सेना भर्ती अधिनियम ही था, जिसमें सैनिकों को अब मतलब कि हर जगह कहीं भी उनको भेजा जा सकता था युद्ध के अभियान में, यानी कि समुद्र पार भी अगर भेजा जा रहा है तब भी वो मना नहीं कर सकती थी। और यह जो अधिनियम लाया गया था सेना भर्ती अधिनियम, न्यू जो सेना भर्ती अधिनियम लाया गया था, यह कैनिंग के द्वारा लाया गया था। और ये क्या होगा, दूसरा राइट होगा। तीसरा कह रहा है कि बहादुर शाह को निर्वासित कर रंगून भेज दिया, जहां अठारह सौ बासठ ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। तो ये भी क्या है, बिल्कुल राइट है। दूसरा तीसरा राइट है और पहला क्या है, गलत है, असत्य है। और हमको असत्य कथन का पहचान करना है तो पहला असत्य है और सिर्फ पहला असत्य है तो ए ऑप्शन क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा। ए ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन, अठारह का A option right option. Next हमारा क्वेश्चन है नाइनटीन। नाइनटीन क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है झांसी के पतन के बाद, किसके पतन के बाद, झांसी के पतन के बाद रानी लक्ष्मीबाई ग्वालियर की ओर प्रस्थान कर गई। बिल्कुल प्रस्थान कर गई। और ग्वालियर की सेना जो है वो सिंधिया के विरोध में थी और इस तरह से वहां की सेना, सिंधिया की जो सेना है, ग्वालियर की सिंधिया जो राजा है सिंधिया, उनकी सेना इनके सैनिकों के साथ मिल जाती है और इनकी ही मदद करती है। तो इस तरह से देखा जाए तो यहाँ पहला क्या होगा, यह राइट होगा। दूसरा कह रहा है कि उड़ीसा में संभलपुर के राजकुमार, उड़ीसा में संभलपुर के राजकुमार, किसके राजकुमार, यानी कि संभलपुर के राजकुमार <coughs> सुरेंद्र शाही तथा उज्जवल शाही के द्वारा विद्रोह किया गया। कहां पर, उड़ीसा की बात हो रही है। संभलपुर के राजकुमार सुरेंद्र शाही तथा उज्जवल शाही के द्वारा विद्रोह किया गया। ये क्या होगा, यानी कि बिल्कुल ये, ये भी राइट होगा। इस तरह से देखा जाए तो इस विद्रोही कर्ताओं में यहाँ पर जो है शाही, यानी कि सुरेंद्र शाही और उज्जवल शाही, तो उ-, उज्जवल शाही जो है ये जो है आगे चलकर, ठीक है, ये तो वहां पर आत्मसमर्पण किसी तरह की बात नहीं करते हैं, लेकिन सुरेंद्र शाही जो है यह आगे चलकर यह आत्मसमर्पण की बात कर देते हैं। आत्मसमर्पण अंग्रेजों के सामने यह आत्मसमर्पण कर लिए, आत्मसमर्पण कर लिए कौन, यानी कि संबलपुर के राजकुमार सुरेंद्र शाही ने आत्मसमर्पण किया। और ये क्या होगा, यानी कि देखा जाए तो शाही के दरबार विद्रोह किया था, यानी कि दूसरा भी क्या होगा, राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि जैसे मान लेते हैं कि <coughs> अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में शक्तिशाली केंद्रीय संगठन का अभाव था, तो बिल्कुल राइट था ये, यानी कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में शक्तिशाली केंद्रीय संगठन का अभाव था, यानी कि केंद्रीय संगठन कोई अच्छा होता तो वहां पर ये विद्रोह का नजारा कुछ और होता, लेकिन इसकी अभाव यहाँ पर दिखाई देती है, तो इसलिए क्या होगा, राइट होगा। और चौथा कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह राष्ट्रीय, राष्ट्रीयता की भावना से प्रेरित होकर लड़ रहे थे, राष्ट्रीयता की भावना से प्रेरित होकर लड़ रहे थे, तो ये कथन जो है हमारा गलत होगा, क्योंकि किसी भी तरह की राष्ट्रीयता की भावना इसमें नहीं थी। तो इस तरह से हमारा चौथा कथन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब देखते हैं कि क्या यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है, आगे क्वेश्चन कह रहा है कि उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। असत्य कथन को पता करना है तो आप देख चुके हैं, यानी कि चार कथन दिए गए हैं, तो चारों कथन में हमारा चौथा कथन जो है जिसमें ये कहा गया है कि विद्रोही जो है राष्ट्रीयता की भावना से वह विद्रोह कर रहे थे या विद्रोह लड़ रहे थे, तो इस तरह से देखा जाए तो यहाँ पर राष्ट्रीयता की भावना नहीं है, तो चौथा कथन क्या हो जाएगा हमारा, असत्य हो जाएगा। और इस तरह के ऑप्शन सिर्फ चौथा ही असत्य है, तो हमारा क्या हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा, डी ऑप्शन चौथा राइट ऑप्शन होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित है, कौन सा युग्म सम्मिलित है। ट्वेंटी क्वेश्चन का कौन सा युग्म सम्मिलित है, जिसमें एक तरफ यहाँ पर दिया गया है झांसी के बारे में दिया गया है और यहाँ पर है कि कर्नल नील। एक तरफ हमारे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह करता है और दूसरी तरफ क्या है, यानी कि अंग्रेजों के अधिकारी जो विद्रोह को दबाने में काम कर रहे हैं, विद्रोह को समाप्त करने में काम कर रहे हैं, तो यानी कि यहाँ पर जो अंग्रेज अधिकारी विद्रोह को दबाने में काम कर रहे हैं और यहाँ पर जो है कार्यकर्ता यानी कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह करता यहाँ पर है। तो क्या झांसी का संबंध कर्नल नील से था, यानी कि झांसी में जो विद्रोह हुआ था तो वहां पर कर्नल नील के द्वारा क्या उसको दबाया गया था। तो यहाँ पर जो आता पहला क्या होगा, कर्नल नील के द्वारा नहीं हुआ था, यानी कि वहां पर जनरल ह्यूरोज थे। झांसी के विद्रोह को दबाने में जनरल ह्यूरोज का बहुत बड़ा योगदान होता है, तो इस तरह से जनरल ह्यूरोज होगा। लखनऊ, लखनऊ में देखा जाए तो यहाँ पर जनरल ह्यूरोज दिया है, तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, दूसरा भी गलत हो जाएगा। अगर हम झांसी में अगर हम यहाँ मिलान कर दें यानी कि जनरल ह्यूरोज होता तो राइट हो जाता, और लखनऊ में देखा जाए तो कर्नल नील ही वहां पर विद्रोह दबाए थे। तो इस तरह से अगर दोनों के इंटरचेंज हम कर देते हैं इसके मिलान को तो सही हो जाता, लेकिन झांसी का कर्नल नील दिया है जबकि जनरल ह्यूरोज होना चाहिए, और लखनऊ का यहाँ जनरल ह्यूरोज दिया है जो कि कर्नल नील होना चाहिए, और इस तरह से इसको हम मैचिंग मतलब कि नहीं कर सकते, यानी कि मैच नहीं, सुमिलित नहीं हो रहा है। तीसरा कह रहा है कि जगदीशपुर, जगदीशपुर जो है और यहाँ पर मेजर विलियम टेलर जो है, यानी कि तीसरा जो है क्या है, यह सुमिलित है, और तीसरा सिर्फ सुमिलित होने के कारण यहाँ ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा। अब सवाल उठता है कि झांसी में किसने विद्रोह को दबाया था, तो जनरल हीरोज ने दबाया था। जनरल हीरोज ने झांसी में विद्रोह को दबाया था, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के विद्रोह को इसी ने दबाया था। और जनरल हीरोज ने विद्रोह को दबाते समय और झांसी का जो डेथ बॉडी वहां पर पड़ा हुआ था, जब हार गई, उनको गोली लग जाते हैं, तो उसमें जनरल हीरोज कहता है कि भारतीय क्रांतिकारियों में यहाँ सोई हुई औरत अकेली मर्द है। ये बात किसने कहा था, जनरल हीरोज ने कहा था। और किसके लिए कहा था, तो झांसी की रानी यानी कि लक्ष्मीबाई के लिए कहा था। और यह कहने वाला व्यक्ति कौन है, जनरल हीरोज है, जिसका संबंध झांसी के विद्रोह से लगाया जाता है। जगदीशपुर में मेजर विलियम टेलर, यानी हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, D option right option. Next question हमारा है ट्वेंटी वन, मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हुए थे? मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हुए थे? मंगल पांडे का नाम जब भी आता है तो हम लोग क्या सोचते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से ही संबंधित ये बातें कही जा रही है। लेकिन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में तो बहुत ऐसे मतलब कि लोग भी जुड़े हुए थे, लेकिन और, और स्थान भी जुड़ा हुआ था, कई जगह यहाँ पर सेंटर था विद्रोह का। तो मंगल पांडे का संबंध किससे है? इसमें मंगल पांडे का वो कौन सा स्थान है जहां पर इनका विप्लव हुआ था, यानी कि विद्रोह हुआ था? तो पहला कह रहा है कि बैरकपुर, दूसरा कह रहा है कि दिल्ली, तीसरा कह रहा है कि मेरठ, और डी में कह रहा है कि इनमें से कोई नहीं। तो मंगल पांडे का संबंध जो विप्लव है, है कहाँ से? बैरकपुर। कहाँ? बंगाल में बैरकपुर, ठीक। और बैरकपुर में चौंतीसवीं, चौंतीसवीं NI native infantry battalion के जवान थे और इन पर यहाँ पर इन्होंने विद्रोह किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 21 क्वेश्चन, 21 क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि अठारह सौ अंठावन ईस्वी में साम्राज्ञी विक्टोरिया की घोषणा में भारतीय देशी रियासतों के राजाओं के प्रति नीति से संबंध कथनों में से कौन सा कथन सही है? <coughs> भारतीय देशी रियासतों रियासतों के राजाओं के प्रति अगर महारानी विक्टोरिया की घोषणा हो रही है तो इसमें देखना है कि दोनों कथन में से कौन से कथन क्या है, यानी कि सही है, राइट है। तो इसमें हमारा जो कथन आएगा ये हो जाएगा, जैसे कह रहा है कि इसने ब्रिटिश शासन एवं भारतीय राजाओं के मध्य, क्या कह रहा है इसमें, ब्रिटिश शासन एवं भारतीय राजाओं के मध्य हुई संधियों का आदर करने की दृष्टि डाली। तो ब्रिटिश शासन और भारतीय राजाओं के मध्य जो संधियां पर कह रहा है कि उसमें दृष्टि डाला गया है, तो इसका मतलब है कि ये गलत होगा, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो ब्रिटिश शासन के द्वारा यानी कि ब्रिटिश यानी कि महारानी विक्टोरिया के घोषणा होता है कि इस संधि के तहत अब किसी भी देशी रियासत रियासत को ब्रिटिश साम्राज्य में शामिल नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर पहला फैक्ट को क्या होगा, यह रॉन्ग होगा, गलत हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कि इसने ब्रिटिश शासन एवं भारतीय नरेशों, इसने ब्रिटिश शासन एवं भारतीय नरेशों के मध्य सामंती संबंधों जैसी व्यवस्था को स्थापित किया। यानी कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अगर देखा जाए तो ब्रिटिश शासन का संबंध भारतीय नरेशों से बिल्कुल अलग हो जाता है। तो इस तरह से देखा जाए तो दूसरा भी क्या होगा, गलत होगा। और दूसरा जब गलत होता है तो पहला दूसरा दोनों गलत है। तो ऑप्शन का चुनाव जो करेंगे हम, यहाँ पर ऑप्शन क्या होगा, न तो एक और न ही दो, यानी कि सत्य है। यानी इस तरह से देखा जाए तो डी हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन होगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि तेईसवां, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति को, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति को राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दिया था? राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा देने वाला वह व्यक्ति इस चार ऑप्शन में से कहीं ना कहीं है, जिसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। अगर देखा जाए तो सबसे पहले कह रहा है कि रामविलास शर्मा, रामविलास शर्मा दिया है। रामविलास शर्मा ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को जन क्रांति कहा था। इन्होंने क्या कहा था? जन क्रांति कहा था। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह क्या है? जन क्रांति है, इन्होंने ये बात कहा था। यहाँ पर है sir John Lawrence, sir John Lawrence, इन्होंने कुछ स्टेटमेंट दिया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में, और यह है कहा था इन्होंने कि पूर्णतः सिपाही विद्रोह है। यह क्या था? पूर्णतः सिपाही विद्रोह, पूर्णतः सिपाही विद्रोह, ठीक है। बेंजामिन डिजराइली, बेंजामिन डिजराइली इन्होंने कहा था कि यह राष्ट्रीय विद्रोह है, राष्ट्रीय विद्रोह है।
राष्ट्रीय विद्रोह। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। अब सवाल उठता है, यानी कि बेंजामिन डिजराइली राष्ट्रीय विद्रोह कहते हैं, यानी कि इनका कथन है। मिस्टर के, मिस्टर के ने क्या कहा था? मिस्टर के कहा था कि यह एक सामंतवादी प्रक्रिया है। मिस्टर के ने सामंतवादी प्रक्रिया कहा था, सामंतवादी, सामंतवादी प्रक्रिया को बताया था इन्होंने। और इस तरह से देखा जाए तो हमारा है राष्ट्रीय विद्रोह से संज्ञान, यानी कि संज्ञा किसने दिया था? तो बेंजामिन डिजराइली ने दिया था। और इस तरह से हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। इस प्रकार हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, जितना हो सके इसको शेयर करिए और मुझे मोटिवेट करते रहिए। Okay, thank you.